हेलो फ्रेंड्स आज हम पोटुलाका की प्रूनिंग करेंगे यह बास्किट में जो लगाया हुआ था विंटर में इस तरह से यह बिल्कुल इनकी ब्रांचिज ड्राइ हो चुकी है डैड हो चुकी है तो इन्हीं को निकालना है आज क्योंकि यदि हम नहीं निकालते हैं तो यह अच्छे से ग्रोड नहीं कर पाएगा और इसके ग्रोथ भी कहीने कहीं रूक जाएगी हम ऐसे कट करके इनको निकाल देंगे इस तरह से अब हम इसको ऐसे कट करके यहां से बास्किट से इसको निकालेंगे यहां पर हम बास्किट से इसको निकाल देंगे इस तरह से यह देखे पीछे इसके यह रूट्स आई हुई है जो old roots हैं इनको हम cut करके इस तरह से cut कर देंगे और इनको निकालेंगे ऐसे क्योंकि इन roots को जब हम निकाल देंगे तभी इनकी new roots बन पाएंगे और अच्छे से plant healthy हो पाएगा इस तरह से हम इनको निकालेंगे और नीचे यह मैंने मिटी ली है और इसके उपर हम इनको लगाते जाएंगे अब इनकी रूट्स जो है वो नीचे जो हमने अलग से मिटी ली है उसमें फैल जाएगी और यह प्लांट जो है ज्यादा केर भी नहीं मांगता इनकी सारी जो ब्रांची जो है उनको हम लगाते चलेंगे कम्प्लीट को इसको भर देंगे और इनकी सारी जो ब्रांचे छोटी से छोटी भी वो लग जाती है ऐसा नहीं है कि लगेगी नहीं सभी लग जाती है यह जो भी था यह, complete हम इसको लगा देंगे, इस तरह से, और इनको थोड़ा सा हम इनकी roots को इनको दबा देंगे, और देखिए, छोटी सी छोटी जो भी थी, मेरे पास branch in की, उनको मैंने लगाया है, और complete को भर दिया है, और इसको भी हम तोड़के लगा देंगे, इस तरह से, और, आब हम इसमें, वाटरिंग करेंगे, इस तरह से, हम इसमें, अब इसको हम रख देंगे, और ये देखिए, फ्रेंट्स, कितने अच्छे से, कितना healthy plant तयार हो गया, और ये जो प्रूनिंग थी, हमने मार्च में की थी, और अब मई के महीने में, बहुत अच्छे से flowers आ रहे हैं, इसमें, कितना healthy है, बहुत सुन्दर भी लगता है, और इसमें multi color है, ये देखिए, कितनी ज़्यादा बर्ड्स भी आई हुई है, और डेली इन में बहुत सारे flowers आते हैं, देखो, और इस तरह से जो ये ड्राइ हो चुके हैं, flowers इनको भी हम निकाल देते हैं, क्योंकि नई birds तभी बनती हैं, जब हम इनको निकाल दें, और इन में daily flowers आते हैं, complete धूप चाहिए इसको, और फुल्डे ये मेरा plant धूप में ही रहता है, और बड़े अच्छे से ग्रो कर रहा है, और इनकी यदि हम प्रूनिंग नहीं करते हैं, तो इनकी roots को फैलने के लिए जगे भी नहीं मिलती, नहीं रूट्स भी नहीं बनती, और उपर जो इनकी branches है, वो भी इतनी healthy नहीं हो पाती, तो इस तरह से हम इनकी, मैंने अपने सभी जो प्रूटुला का हैं, उनकी सभी की प्रूनिंग कर दी थी, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है, सो फ्रेंट्स मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें, सेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक्यू,